अंधेरी रात में उसके वो पुराने टेक्स्ट देख मैं मुस्कुरा रहा था। कानों में थे ईयरफोन्स मेरे और उसमें लगे उसी के पसंदीदा गाने सुन मैं उन्हें गुनगुना रहा था। इतने में उसका टेक्स्ट आ गया। एंड गेस what, मैं फिर से हमारी पुरानी चैट्स पढ़ता पकड़ा गया। इतने जल्दी उसके टेक्स्ट पे Blue Tick आता देख वो शायद चौंक सी गई और इसीलिए बस हे क्या कर रहे हो ये रिप्लाई कर वो रुक गई। मैंने भी कहा कुछ खास नहीं, बस कुछ काम कर रहा था। मैंने भी कहा कुछ खास नहीं, बस कुछ काम कर रहा था, पर शायद मेरे शायराने अंदाज़ की उसे भी कुछ आदत लग गई थी अभी। उसने मुझसे पूछा कि क्या तुम सच में कुछ काम कर रहे थे या मेरे इश्क को अपने नाम कर रहे थे। मेरे दिल की धड़कनें अचानक बढ़ गई। मुझे लगा कि ये मेरी दिल की बात जो मैंने किसी को नहीं बताई, ये इसे कैसे पता चल गई। पर मेरी बढ़ती धड़कनों को उसने कुछ यूँ संभाल लिया। मेरी बढ़ती धड़कनों को उसने कुछ यूँ संभाल लिया। इतना सब कुछ कहने के बाद उसने नीचे जस्ट किडिंग भी डाल दिया। हम दोनों को लगा कि ये बस एक मजाक था। हम दोनों को लगा कि बस एक मजाक था, पर कहीं मैं उसके लिए तो कहीं वो मेरे लिए कुछ खास था। बातें हुई बहुत सारी, इस कदर कि उस घड़ी के कांटे को हम पकड़ नहीं पा रहे थे। और ये बातें बंद भी ना हो इसलिए कभी मैं तो कभी वो कुछ नए टॉपिक्स निकालते जा रहे थे। मन तो दोनों का नहीं था इस रात सोने का, पर मुझे ही कुछ बाय बोलना पड़ा। वो सुबह ऑफिस भी तो जल्दी जाना था ना, इसलिए इस कन्वर्सेशन को यही रोकना पड़ा। तो कल मिल रहे हो कॉफ़ी पर? तो कल मिल रहे हो कॉफ़ी पर? उसने मुझसे पूछा। मैंने भी जल्दबाजी में यस टाइप कर दिया, ना कुछ समझा ना कुछ सोचा। कल अगले दिन मिली वो मुझे कॉफ़ी पर, वो सफ़ेद कुर्ती पहनाई थी। अगले दिन मिली वो मुझे कॉफ़ी पर, वो सफ़ेद कुर्ती पहनाई थी। ऑफिस की सारी थकान जैसे मिट सी गई थी मेरी, जब वो दूर से ही देख मुझे मुस्कुराई थी। मिले तो थे दोनों कॉफ़ी पर, पर बातें करते करते डिनर का वक्त हो गया। कुछ इस कदर मैं उसकी बातों में यूं ही खो गया। इतने में उसके घर से कॉल आया, वो उसे घर बुला रहे थे। इतने में उसके घर से कॉल आया, वो उसे घर बुला रहे थे। मुझे ऑफिस की थकान फिर से कुछ महसूस होने लगी थी अभी, क्योंकि पता था ना कि अगले पाँच मिनटों में हम अपने अपने घर जा रहे थे। उस रात भी पिछली रात की तरह ही मैं उसी के पसंदीदा गाने सुन उन्हें गुनगुना रहा था। उसके वो पुराने टेक्स्ट को फिर से स्क्रॉल कर उसे अपना होने का कुछ एहसास दिला रहा था। एंड गेस what, इस वक्त मैंने नेट ऑफ रखा था ताकि वो फिर से मुझे पकड़ ना ले।